नमस्कार दोस्तों, 30 मिनट्स जीएस में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। Environment ecology lecture number 3 में आपका एक बार फिर से स्वागत है और आज बात करेंगे समुदाय यानी कम्युनिटी की। तो कम्युनिटी किसको कहते हैं? तो पारितंत्र, पारितंत्र के भीतर पाई जाने वाली पादपों की और जंतुओं की ऐसी प्रजातियां या सम, समष्टियां यानी कि पॉपुलेशन जो एक दूसरे से पृथक रूप से कार्य नहीं करती, यानी कि एक दूसरे पे क्या है, डिपेंडेंट हैं, एक दूसरे पे क्या है, डिपेंडेंट हैं। कौन? पौधे और जंतुओं की पॉपुलेशन जो एक दूसरे स्वतंत्र नहीं है बल्कि एक दूसरे पे डिपेंडेंट हैं, वो क्या कह, किसका निर्माण करती हैं? एक कम्युनिटी बनाती है, एक कम्युनिटी बनाती हैं। तो कम्युनिटी यानी कि समुदाय जो शब्द है वो पॉपुलेशन की तुलना में अधिक स्थिर व आत्मनिर्भर इकाई है। कैसे? जैसे मान लीजिए पॉपुलेशन है, पॉपुलेशन और कम्युनिटी में थोड़ा सा डिफरेंस समझ लीजिए। पॉपुलेशन और कम्युनिटी में जैसे मान लीजिए आप 10 लोग हैं, ठीक है, आप 10 लोग हैं तो परिवार के ही तो 10 लोग होंगे, तो ये हो गई एक तरह से पॉपुलेशन। और कम्युनिटी मान लीजिए आपका मोहल्ला या जिला, तो आप सभी कार्य परिवार के अंदर या अपनी सभी जरूरतें परिवार के अंदर पूरी नहीं कर सकते, लेकिन मैक्सिमम कार्य आप मोहल्ले या जिले के अंदर संपूर्ण कर सकते हैं, मतलब काम कर सकते हैं। कुछ कामों को विशेष को छोड़कर मैक्सिमम काम आपके मोहल्ले गली से लोग पूरी जिंदगी एक गांव में रह के बिता देते हैं। लेकिन क्या आप पूरी जिंदगी एक घर में, घर के अंदर या एक परिवार के लोगों के अलावा कहीं बिता सकते हैं? जी नहीं, मुश्किल होगा, बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। इसका मतलब हुआ कि कम्युनिटी, कम्युनिटी जो शब्द है वो ब्रॉड सेंस में उपयोग किया जाता है और यह एक पॉपुलेशन की तुलना में अधिक आत्मनिर्भर इकाई है, यानी कि ऐसी यूनिट है जिसमें मैक्सिमम क्रियाएं या ज़रूरतें पूर्ण हो जाती। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। अब आगे बात करते हैं पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र या पारितंत्र, इसको बोलते हैं इकोसिस्टम। पारिस्थितिकी तंत्र या पारितंत्र या बोलते हैं इसको इकोसिस्टम। तो इसके अंतर्गत क्या आता है? अगर शॉर्ट फॉर्म में बताएं तो जीव प्लस अजैविक घटक, मिला के बना देते हैं इकोसिस्टम। यानी कि इसके अंतर्गत आते हैं विशेष स्थान के या किसी विशेष क्षेत्र के सभी जीवधारी, भौतिक पर्यावरण। जीव हो गए, भौतिक पर्यावरण क्या हो गया? अजैविक घटक। इसी को बोल दिया सभी जीवधारी। इसके अलावा वहां का, उस क्षेत्र का, उस एरिया के भौतिक घटक और साथ में इनके मध्य की अंतरक्रिया, ये सब मिलकर एक संपूर्ण जैविक इकाई का निर्माण करते हैं, जिसको बोलते हैं पारिस्थितिकी तंत्र या पारितंत्र। मान लीजिए जैसे हम आ, कोई जंगल में रहता है, ठीक है, तो वहाँ के एक एरिया होगा विशेष, जंगल बोल तो रहे हैं, उस एरिया का नाम ही तो जंगल बोल रहे हैं, तो वहाँ पे रहने वाले जीव और अजैविक घटक जो जीवित नहीं है, लेकिन जीवों के लिए अजैविक घटक भी होना तो जरूरी है, सिर्फ जीव जीव दिखें बाकी चीज़ ना हो तो कैसे पॉसिबल है। तो वहाँ पर रहने वाले अजैविक घटक और इनके मध्य की अंतरक्रिया, अंतरक्रिया माने एक दूसरे पर निर्भरता। मान लीजिए कुछ ऐसे जीवाणु हैं, बैक्टीरिया हैं, ये तो जैविक घटक हो गए, और कुछ अजैविक घटक वहाँ की मिट्टी, मृदा, नमी, उससे इस जीव पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये सब हो गई जैविक क्रियाएं। तो इन सबको सम्मिलित रूप से यानी कि जीव और अजैव घटक मिला के बनते हैं इकोसिस्टम। इसके अलावा एक बात ध्यान रखिए, इकोसिस्टम की इकोसिस्टम की जो सीमा होती है वो क्या होती है? सीमित होती है और निश्चित होती है। सीमा सीमित होगी और निश्चित होगी, लेकिन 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 आइसोलेटेड नहीं होगी। आइसोलेटेड का मतलब जैसे हम अभी जंगल की बात कर रहे हैं, कोई जंगल है उसमें रहने वाले जीव, तो ये मान लीजिए एरिया जंगल है इतना, ठीक है, तो इसकी सीमा निश्चित हो गई कि ये जंगल है, लेकिन लेकिन इसमें जब हम ऊर्जा की बात करें, ऊर्जा का मतलब होता है जीवों के रूप में और पदार्थों का आदान प्रदान होता रहता है, मतलब यहाँ से अंदर जीव भी आ सकते हैं, जीव जा भी सकते हैं, और इसके अंतर्गत कुछ पौधों की भी नई प्रजातियां आ सकती हैं, लेकिन ये बहुत ही कम मात्रा में होता है, मतलब कंप्लीटली आइसोलेटेड नहीं है, थोड़ा बहुत इधर उधर ऊर्जा यानी कि पदार्थ यानी कि जीवधारियों और अजैविक घटकों का थोड़ा बहुत आदान प्रदान होता रहता है। इसके बाद आगे बात करते हैं, इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग हम बता चुके हैं, एजी टांसले ने सर्वप्रथम किया, एजी टांसले, ठीक है। कौन से शब्द का, ये याद रखना, इकोसिस्टम। इकोसिस्टम का अलग है, ecology का अलग है। तो इकोसिस्टम का उपयोग, शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग ए जी टांसले ने किया।
पारितंत्र के जैसे उदाहरण देख लीजिए, जैसे पर्वत या पर्वतीय पारितंत्र, या बोल देते हैं हम लोग जलीय पारितंत्र, या प्रवाल भित्तियाँ, जैसे है ना मूंगे की चट्टान वगैरह बनते, या वृक्ष, वृक्ष भी स्वयं में एक पारितंत्र है क्योंकि इसमें छोटे छोटे रहने वाले जीव, पक्षी, चिड़िया और जो भी हैं छोटे कीड़े मकोड़े सब कुछ हैं। घास के मैदान, ये अलग तरह के अपने में सब अलग अलग विशेषताओं से प्राप्त, विशेषताओं को प्राप्त ये अलग अलग पारितंत्र है। इसके बाद बात करते हैं बायोम की। बायोम, तो बायोम किसे कहते हैं? तो जैवमंडल के, जैवमंडल के स्थलीय भाग को, जैवमंडल के स्थलीय भाग को बायोम नामक विशाल क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। विशाल क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। क्या, किसको? जैवमंडल के स्थलीय भाग को बायोम नामक विशाल क्षेत्रों में, मतलब अलग-अलग बायोम नामक, जैसे कोई पूरा जैवमंडल है उसको अभी आगे समझ में आएगा कि क्या कहना चाह रहे हैं हम। इसके बाद जो जरूरी सूचना वो ये है कि बायोम, कोई भी दो बायोम, कोई भी दो बायोम एक जैसे नहीं होते हैं। अगर कई तरह के बायोम हैं तो वो अलग-अलग होंगे। और बायोम की सीमा, माने उसकी कितनी सीमा है, बायोम की सीमा, प्रजातियां है ना, उनकी प्रचुरता कि कितनी मात्रा में मिलेंगी कोई प्रजाति, उनकी कमी, विविधता मतलब कितनी वैरायटी मिलेंगी प्रजातियों की, ये सब निर्भर करता है। किस पर निर्भर करता है? निर्भर करते हैं किस पर? तापमान, आर्द्रता, जलवायु, वर्षण, अन्य भौतिक कारणों, मृदा आदि कारणों पर भी निर्भर करते हैं। ठीक है, अभी ये इंट्रो है पूरा, ये पहला चैप्टर इंट्रो ही इंट्रो है, थोड़ा थोड़ा जानिए, फिर अभी अंदर घुसेंगे कि क्या इसमें सिस्टम है, कैसे क्या हो रहा है, आप तुरंत समझते जाएंगे, स्किप मत करिए। अब बात करते हैं जैव मंडल की। जैव मंडल यानी कि बायोस्फीयर। अभी तक हम बात कर रहे थे ऊपर बायोम की, अब बात कर रहे हैं जैव मंडल यानी कि बायोस्फीयर। तो जैव मंडल हो गया वायुमंडल, स्थल मंडल और जलमंडल। ठीक है, ये हो गया वायुमंडल, ये हो गया आपका स्थल मंडल और ये हो गया आपका जल मंडल। तो ये वाला जो पोर्शन है ना, ये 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 जो तीनों का सभी प्रकार के, मतलब वायुमंडल भी उपस्थित हो, स्थल मंडल भी उपस्थित हो और जलमंडल भी उपस्थित हो, तीनों का जो कॉमन एरिया है तो या तीनों के गुण विद्यमान होंगे, वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है बायोस्फीयर। बायोस्फीयर। तो जैवमंडल में कौन-कौन से शामिल होते हैं ये भी पूछा जाता है। तो सभी जैविक घटक, ऊर्जा, भौतिक पर्यावरण। जब हम बात करें तो भौतिक पर्यावरण का मतलब होता है अजैविक घटक, अजैविक घटक शामिल होते हैं और ये सब किसमें शामिल होते हैं? जैवमंडल यानी कि बायोस्फीयर में। और इनके मध्य अंतर क्रिया होती है, जो ऐसे हमने बताया कि इम्पैक्ट पड़ता है कि इसमें चेंज होने पे क्या-क्या फर्क पड़ता है, ये कहलाता है बायोस्फीयर। अब बात करते हैं कि इसको कितने भागों में डिवाइड किया गया है। तो कार्यात्मक दृष्टि से जैवमंडल को चार भागों में विभाजित किया गया है, चार भागों में विभाजित किया गया है। अब आ रहा है आपका, धीरे धीरे आपको इसमें इंटरेस्ट आएगा, अभी तो कहानी भी नहीं थी, कुछ नहीं था, देखते जाइए। अब चार भागों में डिवाइड हो रहा है, कौन कौन से अभी बताते हैं, कौन से चार भाग हैं देखते हैं। जैवमंडल यानी कि बायोस्फीयर को साधारणतया कितने भागों में डिवाइड किया गया है? चार भागों में। नंबर एक, अजैविक तत्व, ठीक है। नंबर दो उत्पादक। उत्पादक माने जैसे पौधे हैं तो पौधे को क्या बोले, स्वपोषित हैं, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इसलिए उत्पादक कहलाते हैं और ये स्वपोषित कहे जाएंगे। अजैविक तत्व, भौतिक तत्व, मृदा, नमी, दुनियादारी, ये सब। इसके बाद बात करते हैं तीसरे नंबर की, उपभोक्ता। तो उपभोक्ता जो पौधों से अपना भोजन ग्रहण करें तो उनको क्या कहा जाएगा, परपोषित, ठीक है, ठीक। उपभोक्ता में मेनली बात कर रहे हैं अभी, और भी इसमें रेंज होती है, लेकिन हम मेन बात करें अगर उपभोक्ता में तो देखते जाइए। एक हो गया आपका प्राथमिक, ये दिख नहीं रहा होगा, हाँ, एक हो गया प्राथमिक उपभोक्ता और दूसरा हो गया बी नंबर का, ये हो गया आपका द्वितीयक उपभोक्ता, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्राथमिक उपभोक्ता हो गया और द्वितीयक उपभोक्ता हो गया। तो प्राथमिक उपभोक्ता यानी कि कोई भी जो पौधों से भोजन लेगा, प्राथमिक उपभोक्ता क्या करेगा, उत्पादक से भोजन ग्रहण करेगा। तो मान लीजिए कोई भी उत्पादक कौन, पौधे, पौधों से भोजन जो ग्रहण करेगा वो क्या कहलाएगा, शाकाहारी। द्वितीय उपभोक्ता क्या करेगा, प्राथमिक उपभोक्ताओं से भोजन ग्रहण करेगा, वो क्या कहलाएगा, मांसाहारी, है ना। प्राथमिक को जो खाएगा वो द्वितीय उपभोक्ता कहलाएगा, तो वो क्या हो गया, मांसाहारी। और एक और वर्ग होता है, कौन सा आप कहेंगे, आप कहेंगे सर्वाहारी। सर्वाहारी को और क्या बोलते हैं, ओमनीवोरस। ये है दोनों वर्गों में शामिल होता है। यदि क्वेश्चन आपके पास आ जाए कि सर्वाहारी किस वर्ग में शामिल किया जाएगा, तो एक बात आप ध्यान रखेंगे कि सर्वाहारी का मतलब हो गया कि वो प्राथमिक उपभोक्ता होगा। कब? जब वह शाकाहार भोजन के रूप में ग्रहण करे। और वह द्वितीयक उपभोक्ता होगा कब? जब वह मांसाहार भोजन के रूप में ग्रहण करेगा। तो ये तो हो गए तीन पार्ट, किसके? जैवमंडल के, यानी कि बायोस्फीयर के। नंबर एक अजैविक घटक, नंबर दो उत्पादक यानी कि पौधे जो कि स्वपोषित, नंबर तीन उपभोक्ता यानी कि परपोषित। उपभोक्ता में भी पहला पार्ट है प्राथमिक उपभोक्ता, दूसरा है द्वितीयक उपभोक्ता। प्राथमिक उपभोक्ता शाकाहारी होते हैं, द्वितीयक उपभोक्ता मांसाहारी होते हैं और सर्वाहारी होते हैं, वो दोनों वर्गों में शामिल माने जाते हैं।
इसके बाद चौथा पार्ट बचता है, वो बनते हैं अपघटक। अपघटक, अपघटक कौन होते हैं? सूक्ष्म जीव। सूक्ष्म जीव कहलाए क्या? अपघटक। सूक्ष्म जीवों को हमने कह दिया कि ये हैं अपघटक। सूक्ष्म जीव बनाए क्यों गए, अपघटक बनाए क्यों गए? जैसे मान लीजिए किसी की मृत्यु हो जाए, किसी जीव की जंगल में मृत्यु हो जाए, तो वो तो पड़ा रहेगा, पड़ेगा तो सड़ेगा, सड़ेगा तो बीमारियां फैलेंगी, बीमारियां फैलेंगी तो पूरा इकोसिस्टम तहस नहस हो जाए। तो बनाया गया अपघटक। बोले क्या करो आप, इनको जल्दी जल्दी सड़ा के खत्म करो, मिट्टी में मिला दो, और मिट्टी में वापस से वो ह्यूमस के फॉर्म में पहुंच जाते हैं। तो इसका कार्य हो गया जटिल कार्बनिक यौगिकों को सरल कार्बनिक यौगिकों में बदलना। ठीक है, तो अब देख लो चार पार्ट एक बार, बायोस्फीयर के चार पार्ट, अजैविक घटक, उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। ठीक है, अगर कोई पार्ट पूछेगा तो आप बता देंगे। क्वेश्चन कैसे आएगा, निम्न में से बायोस्फीयर का घटक नहीं है या भाग नहीं है, तो ये चार के अलावा कोई पांचवा ऑप्शन दे देगा। ठीक है, तो आप उसको निगलेक्ट कर देना कि ये ऑप्शन नहीं है। अब आगे बात करते हैं पर्यावास। किसकी? पर्यावास, जिसको बोलते हैं अपन हैबी, हैबिटेट। तो इंग्लिश थोड़ा देख लेना, एग्जैक्ट प्रोनाउंस क्या करते हैं अपन को, अपन हिंदी मीडियम वाले ऐसे ही पढ़े हैबिटेट। ठीक है, तो ये किसे कहते हैं पर्यावास, याद रखना वह बहुत, इससे इंपॉर्टेंट कोई क्वेश्चन नहीं। एक पर्यावास, एक नीस, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पर्यावास मतलब वह भौतिक पर्यावरण जिसमें जीव निवास करता है। उदाहरण, वह भौतिक लिख लेते हैं, वह भौतिक पर्यावरण जिसमें जीव निवास करता है वह क्या कहलाता है? पर्यावास या हैबिटेट। उदाहरण के तौर पर लिख लेते हैं। उदाहरण जैसे फीता कृमि, ये कहाँ रहता है? ये रहता है मनुष्य की आंत में। तो इसका हैबिटेट या पर्यावास क्या हो गया? मनुष्य की आंत। कवक, ये कहाँ रहते हैं? सड़ी गली वस्तुओं पर। तो इसका पर्यावास क्या हो गया? सड़ी गली वस्तुएं। ठीक है, तो पर्यावास का मतलब क्या है कि पर्यावास उन विभिन्न प्रजातियों को सहारा प्रदान कर सकता है जिनकी आवश्यकताएं समान। ठीक है, तो इसका मतलब हुआ कि एक पर्यावास में कई प्रजातियां एक साथ रहती। ठीक है, जैसे मान लीजिए आप कोचिंग करने जाते हैं बाहर, किसी हॉस्टल में रहते हैं, तो हॉस्टल आपका हो गया हैबिटेट यानी कि पर्यावास। तो इनमें सबकी जरूरतें समान रहती हैं लगभग लगभग, मतलब तैयारी करने के लिए जाते हैं, किसी का मकसद गवर्नमेंट जॉब होता है, किसी ना किसी लक्ष्य से जाते हैं, तो एक हॉस्टल आपका हो गया पर्यावास। तो पर्यावास के अगर घटक पूछे, पूछते हैं पर्यावास यानी कि हैबिटेट के घटक कौन कौन से हैं, क्वेश्चन हमेशा आएगा इनमें से कौन से पर्यावास के घटक नहीं है, तो कौन है वे जान लीजिए। सब नंबर एक स्थान, तो अगर आप हॉस्टल से याद रखना, हॉस्टल गए तो स्थान की जरूरत है, और हॉस्टल में ही मैस है तो आपको भोजन भी मिलेगा, और भोजन के साथ साथ जल भी मिलेगा, और जल के साथ साथ शाम को लेटने के लिए रूम भी मिलेगा यानी कि आश्रय। तो स्थान, भोजन, जल, आश्रय, ये हैबिटेट यानी कि पर्यावास के प्रमुख घटक हैं। ठीक है, अब बात करते हैं पर्यावास के विभिन्न प्रकार के बारे में। पर्यावास के विभिन्न प्रकार के बारे में, तो पृथ्वी पर, पृथ्वी पर चार प्रकार के, चार प्रकार के मुख्य पर्यावास यानी कि हैबिटेट हैं। कौन कौन से? नंबर एक स्थलीय। क्या है, कैसे हैं, आगे चैप्टर आपको मिलता जाएगा, कुछ भी लपेटेंगे नहीं। अलवणीय जल यानी कि मीठे पानी में रहने वाले जीव जंतु आदि। नंबर तीन ज्वार नदमुख यानी कि एस्चुरीज।
और नंबर चार सागरीय। अरे सिंपल सी बात है यार, या तो स्थल यानी जमीन पर रहोगे या पानी में रहोगे, आसमान में तो रहोगे नहीं। आपने चिड़िया को देखा आसमान में बनाए हुए घोंसले, उड़ रहा है, अरे उड़ेगा आएगा तो नीचे ही ना, या तो पानी में उतरेगा या फिर जमीन पर उतरेगा। कहते हैं ज़्यादा हवा में मत उड़ो, आना तो नीचे ही है। ऐसा तो नहीं होगा कि आसमान में अथफर घोंसला बना के रह रही चिड़िया, ऐसा सिस्टम तो नहीं है ना। तो या तो जमीन पर रहोगे या पानी में रहोगे। पानी तीन तरह के, एक एस्चुरी, एस्चुरी कहाँ पे होता है? देखो एक होता है डेल्टा, एक होता है एस्चुरी। एस्चुरी और डेल्टा में मेन फर्क ये है, आप बताएंगे कमेंट सेक्शन, मुझे पता है आप लोग जरूर बताएं, कमेंट्स करके बताएं कि एस्चुरी और डेल्टा में फर्क क्या है। इतना बता दिए, दोनों में ही नदी समुद्र से मिलने वाली होती है। तो ज्वार नदमुख यानी कि एस्चुरी वहां पे, और एक हो गया सागरी जल यानी कि साल्ट वाटर, और एक अलवड़ी जल यानी कि जिसको अपन बोल देते हैं मीठा पानी। तो पृथ्वी पर मुख्यतः चार प्रकार के पर्यावास उपस्थित हैं। अब आगे बात करते हैं, अब आते हैं नीस, पर्यावास और वो ये दोनों क्वेश्चन निकेत बोलते हैं हिंदी में और इंग्लिश में बोलते हैं एन आई सी एच ई, इसको बोलते हैं निश, या फिर कई जगह आपको लिखा मिल जाएगा नीस, इसको नीच मत कह देना, तो नीश बोल दिया या निकेत, ठीक है। तो पर्यावास में पहले लिख ले, समझ लीजिए, फिर हम बताते हैं। पर्यावास में किसी प्रजाति के कार्यात्मक लक्षण निकेत या नीस कहलाते। तो नीस का संबंध क्या हो गया, अभी दोनों में अंतर समझ जाएंगे आप। नीस का मतलब हो गया कि किसी प्रजाति के सभी क्रियाकलापों और उसके संबंधों के उस योग से जहां पर वह प्रजाति अपनी उत्तरजीविता और जनन के लिए अपने पर्यावास के संसाधनों का उपयोग करती है। मतलब पहले तो एक चीज समझ लो, अभी बताते हैं, कहानी आपको सुननी होगी क्या ये क्या बोल दी है, नहीं ऐसे समझ में आएगा ही नहीं। सबसे पहले देख लो नीस शब्द का उपयोग, ये डायरेक्ट क्वेश्चन है छोटे एग्जाम के लिए। तो नीस शब्द का उपयोग जो सर्वप्रथम 1917 में पीसीएस में आ जाता है डायरेक्ट मिलान के लिए, 1917 में जोसेफ ग्रेनेल ने किया और इसको क्या नाम दे दिया, माइक्रो हैबिटेट, ठीक है।
अब आप समझ लीजिए कि अंतर क्या है हैबिटेट और नीश में। हैबिटेट और नीश में अंतर समझ लेंगे तो नीश अपने आप समझ में आ जाएगा। हैबिटेट और नीश में क्या अंतर है ये समझ लीजिए। तो सीधी सी बात है, हैबिटेट को आप क्या समझेंगे और नीश को क्या समझेंगे। हैबिटेट को आप समझेंगे अपना मोहल्ला, कॉलोनी, और नीश को आप समझेंगे अपना घर। ठीक है, अब अंतर आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। नीश में क्या, हैबिटेट में क्या होगा, आप मोहल्ले में रहते हैं, लेकिन मोहल्ले में आप किस में रहते हैं? मोहल्ले में भी तो आपका घर होगा, वहीं पे तो रहते हैं। तो मोहल्ले में जो आप अपने घर में रहते हैं तो वो हो गया आपका नीश, यानी कि वह जगह जहां पर कोई भी प्रजाति या आप अपने जीवन के समस्त क्रियाकलापों को का कार्य, समस्त क्रियाकलापों का कार्यान्वयन करते हैं और वहां पर उत्तरजीविता और जनन, जनन तो करते ही ना, जनन मतलब प्रोडक्शन वगैरह, हर तरह का प्रोडक्शन, यानी कि अपने सभी कार्य मोहल्ले में आप अपने घर में रहते हैं और उस घर में भी आप अपने समस्त कार्य, अपने जीवन के इम्पोर्टेंट कार्य और जीवन में वंश वृद्धि से संबंधित कार्य सभी करते हैं, वही तो नीश कहलाया। यानी हैबिटेट के भी अंदर जो स्पेशल स्पेस है एक विशिष्ट प्रजाति के लिए। अब हाँ, नीश में एक विशिष्ट प्रजाति है ना, आपके घर में एक विशिष्ट प्रजाति यानी कि आपके घर के मेंबर ही रहते होंगे, उन लोगों के यहाँ तकलीफ की विषय जिसमें दूसरे घर के मेंबर रहते हैं। ठीक है, तो नीश का मतलब हो गया कि हैबिटेट में भी, इसीलिए उसको क्या कहा गया था, ग्रेनेल ने उसको कहा था माइक्रो हैबिटेट, और हैबिटेट हो गया उसका बड़ा वर्जन मोहल्ला, और हैबिटेट में कई प्रजातियों के अलग। तो नीश, नीश किसी एक जीव के लिए यूनिक होता है, ये याद रखिए। किसी का घर नीश एक प्रजाति के लिए यूनिक होता है। हो गई, एक जैसे फैमिली मेंबर्स के लिए घर यूनिक होगा ना कि किसी भी घर में घुस जाओगे। ठीक है, अब बात करते हैं, ये तो थोड़ा सा माइन्यूट अंतर समझ में आ गया होगा आपको कि नीश और हैबिटेट में, मतलब नीश जो है हैबिटेट का ही छोटा वर्जन है, लेकिन उसमें थोड़ी प्राइवेसी और बाकी जनन क्रियाएं आदि सम्मिलित रहती हैं। इसके बाद बात करते हैं विभिन्न निकेत यानी कि नीस की। नंबर एक, आवास निकेत। आवास निकेत, आवास निकेत क्या हो गया? जैसे आपने घर हमने बताया, घर, नीस का मतलब घर बताया, उसमें भी आप जहां रहते हैं यानी कि आवास निकेत वो कहा जाएगा जहां जीव निवास करता है, जहां जीव निवास करेगा, यानी कि आपका बेडरूम। मेनली घर में भी आपकी विशेष जगह होगी, एक बेडरूम होगा, एक डाइनिंग रूम, ऐसा करके किचन विचन, तो जहां पे आप रहते हैं वो हो गया आवास निकेत। एक हो गया आहार निकेत, यानी कि जीव क्या पदार्थ ग्रहण करता है और किसका विघटन करता है और किस प्रजाति के साथ स्पर्धा करता है। मतलब जीव क्या खाता है, किसका विघटन करता है और किस प्रजाति के साथ प्रतिस्पर्धा करता है। जैसे हम लोग हैं अपने घर में रहते हैं, आहार निकेत का मतलब हो गया वहाँ खाते हैं और पचाते भी हैं, विघटन करते हैं और किस प्रजाति के साथ, जैसे अपने छोटे भाई बहन या बड़े भाई बहन के साथ प्रतिस्पर्धा करते हैं ना, हमें भी ये चाहिए या उससे पहले खा लेते हैं, हमें इतना चाहिए। इसी तरह से नीस में जीव क्या खाता है, किसका विघटन करता है और किस प्रजाति के साथ प्रतिस्पर्धा करेगा। भाई हर चीज में कंपटीशन है, खाने के लिए भी तो कंपटीशन है। इसके बाद बात करते हैं जनन निकेत, वह कैसे और कब प्रजनन करता है। तो इसके लिए भी नीस है, यानी कि जनन नीस निकेत वो स्थान है जहां पर जीव प्रजनन करता है। इसके लिए भी लोगों ने रूम बना रखे हैं, लेकिन आजकल का निकेत अलग हो गया, अब लोग पर्यावास में निकल आए। पर्यावास मतलब पार्कों में भी जनन करते हुए मिल जाते हैं, ऑटो रिक्शा में मिल जाते हैं, बसों में जनन करने लगे हैं, यानी कि वो अपनी नीस में नहीं रह रहे हैं, वो पर्यावास यानी कि हैबिटेट में जा रहे हैं। जबकि प्रकृति ने भी बनाया है आपके लिए अलग पर्यावास, किसका? जनन निकेत। तो जनन निकेत वह उस नीस में कैसे और कब प्रजनन करता है वो कहलाता है जनन निकेत। इसके बाद आगे बात करें भौतिक तथा रासायनिक निकेत, भौतिक तथा रासायनिक निकेत। इसमें क्या होगा भौतिक और रासायनिक निकेत में? वही ताप, मृदा, स्थलाकृति, है ना, आर्द्रता, अम्लीयता, जितनी भी भौतिक मतलब जो भी कुछ अजैविक घटक हैं उनसे संबंधित उस नीस में जो भी है अवेलेबल। माने मानो कोई भी प्रजाति रहती है, ये यहाँ पर एक, यहाँ पर गुफा है, ठीक है, गुफा, और इसमें रहता है अपना शेर, और ये है जंगल, और जंगल में भी उसका एक विशेष इलाका होता है ना, वो चिन्हित कर लेता है। तो ये जो बाहर का हिस्सा है ये कहलाया शेर का पर्यावास यानी कि हैबिटेट, और जो गुफा है वो कहलाई शेर की नीश। अब शेर की नीश, या इससे अगर ब्रॉड सोचो तो बाहर का एरिया पर्यावास मान लेना, इतना एरिया नीश कहलाए, ठीक। और इसमें उपस्थित इस गुफा में नमी, सूर्य का प्रकाश, स्थलाकृति कैसा क्या है, जैसे कई जीव हैं गुफा में रहते हैं, कई जीव खुले में रहते हैं, तो सबके लिए यूनिक नीश होता है, प्रत्येक प्रजाति के लिए यूनिक नीश होता है। लेकिन एक ही प्रजाति के कई जीवधारी रह सकते हैं, माने इसमें तीन चार शेर दस शेर रह सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस की, जो इसमें से जरूर आ सकते हैं। एक मिनट, थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं। तो क्वेश्चन क्या आपको पॉइंट्स के फॉर्म में ही लिखाई दे रहे हैं, पॉइंट्स टू रिमेंबर करके। तो किसी प्रजाति का निकेत अद्वितीय होता है, जो हम बार-बार बता रहे हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, अद्वितीय होता है, जबकि पर्यावास यानी कि हैबिटेट में अनेक प्रजातियां होती हैं, अनेक प्रजातियां होती हैं। लिख ले, अरे इसके बाद बात करें किसी पर्यावास में दो प्रजातियों का निकेत समान नहीं हो सकता। यानी कि जो घटनाएं उसके पर्यावास में या जिस जैसी घटित होंगी उस वही सेम घटनाएं तो घटित दूसरे जीवधारी, जीवधारी माने दूसरी प्रजाति के लिए तो नहीं होंगी, यानी कि उसको अलग तरह का स्पेस चाहिए। भाई शेर गुफा में रहता, हाथी थोड़ी गुफा में रहेगा, ये बकरी गुफा में रहेगी। तो किसी भी पर्यावास में दो प्रजातियों का नीच समान नहीं हो सकता, अलग-अलग ही होगा। और मान लो, इंपॉर्टेंट है, यदि होगा भी तो प्रतिस्पर्धा चलती रहेगी, होगा भी तो प्रतिस्पर्धा चलती रहेगी। कब तक? कब तक चलती रहेगी? जब तक एक प्रजाति विस्थापित नहीं हो जाती, एक प्रजाति विस्थापित नहीं हो जाती। माने मान लो एक गुफा में रहते हूं कुछ सियार और बाहर से आ गए तीन चार शेर, या एक कुछ एरिया में रहते हो सियार और बाहर से आ गए शेर। अब बताओ क्या होगा? कुछ दिन तो हो सकता है डर दुब के एक दो सियार मारे जाएं, बाकी रहें कि हम तो यहीं रहेंगे। एंड में क्या होगा? एक प्रजाति को भागना ही पड़े। या ऐसा हो सकता है कि कुछ एरिया में शेर भी रहें और हाथी भी रहें, लेकिन बिल्कुल क्लोज नहीं रहेंगे। ये एक दूसरे के लिए कोई ना कोई प्रजाति विस्थापित हो जाएगी। यदि हाथियों की संख्या ज़्यादा हुई और हाथी एग्रेसिव हुए तो शेर वहां से चले जाएंगे। शेरों की संख्या बहुत ज़्यादा हुई और हाथी दो चार हुए तो हाथी वहां से निकल लेंगे, बोले लड़ाई झगड़े में कुछ नहीं रखा, अपनी दूसरी जगह देखते हैं, वहां मकान मकान बनवाते हैं। आगे लिखो, निकेत जीव के कार्य व आवास दोनों का सूचक है। है ही, कार्य भी वही है ज्यादातर और आवास तो निकेत में होता ही होता है, ये तो हमें पता ही है। इसके बाद लिखो, जंतुओं के निकेत में सबसे महत्वपूर्ण क्या होगा? कोई भी जंतु को क्या चाहिए जीने के लिए? सबसे महत्वपूर्ण संसाधन जंतु को क्या चाहिए? आश्रय और भोजन।
प्राथमिक आवश्यकता तो आश्रय और भोजन ही है ना, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें किसकी, पादपों की यानी कि पेड़ों की, तो उनको क्या चाहिए, नमी चाहिए और तथा पोषक तत्व, पोषक तत्व यानी कि फास्फोरस तथा नाइट्रोजन, ये इनकी आवश्यकताएं हैं, ठीक है। तो यहां तक ये वीडियो रहेगा, इसके आगे हम पढ़ेंगे अनुकूलन। जैसे जैसे चैप्टर खत्म होते जाएंगे आपको समझ में आने लगेगा। अभी क्या है, अभी हम लोग बना रहे हैं उसकी थोड़ी सी भूमिका कि कुछ चीजें, जैसे हम कहें नीश, तो आपको समझ में आना चाहिए नीश होता क्या है। हम कहें हैबिटेट तो आपको पता होना चाहिए। हम कहें पर्यावरण तो पता होना चाहिए। हम कहें पर्यावास तो भी आपको पता होना चाहिए। हम कहें बायोस्फीयर तो भी आपको पता होना चाहिए। हम कहें बायोम, वो भी आपको पता होना चाहिए। तो इस तरह हमने अभी बताते जा रहे हैं। ये चैप्टर कंप्लीट होगा और इसके बाद सेकंड चैप्टर कंप्लीट होगा, तब आपको समझ में आएगा कि अब आगे पढ़ने में मजा आ रहा है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।